पशु को ब्याने के बाद उसके अडर में दूध नहीं आ रहा है, अडर में दूध सूख चुका है, नसें ब्लॉक हो चुकी है। लाख कोशिश करने के बाद भी पशु के थनों में दूध नहीं आ रहा है, दूध नहीं बढ़ रहा है। तो आज आपको मैं बहुत ही शानदार अद्भुत फार्मूला बताऊंगा, उसको देने से 100% थनों में से दूध आना शुरू हो जाएगा। जिस पशु की जितनी कैपेसिटी है वहाँ तक ये फार्मूला उस तक पहुँचा देगा। 25 लीटर दूध देने की क्षमता है तो 25 तक पहुँचा देगा, 50 लीटर देने की क्षमता है तो 50 लीटर तक पहुँचा देगा। जो आप ये फार्मूला देख रहे हैं ये कमाल का है, बहुत ही गजब का है और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप अपने पशु को शाम को इस फार्मूले को खिलाइए। अब इसको बनाना कैसे है कि आपको 250 ग्राम नींबू का रस लेना है, 250 ग्राम लेमन जूस लेना है। उसके बाद में आपको 250 ग्राम चीनी लेनी है। 250 ग्राम चीनी जो आप देख रहे हैं वो चीनी आपको लेनी है 250 ग्राम। फिर दोनों को अच्छी तरह से, नींबू को और चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। इसमें थोड़ा बहुत पानी और डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत, और मिक्स कर देना है। उसके बाद में 250 ग्राम सरसों का तेल, कच्चा तेल आपको डाल देना है, कच्ची घानी का। और उसके बाद में इन तीनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि तीनों चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद में आपको दलिया या चोकर जो भी आपके पास है इस फॉर्मूले के अंदर आपको मिला देना है और अच्छी तरह से मिक्स करना है। यानी तीनों चीज़, नींबू, सरसों का तेल और चीनी, इन तीनों की मात्रा ढाई सौ ढाई सौ ग्राम है और अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद में आपको इस फॉर्मूले को शाम को अपने पशु को खिला देना है। जब पशु चारा पानी खा के बैठ जाए उसके बाद में खिलाना है। सभी पशुओं को ये फार्मूला आप दे सकते हैं, चाहे गाभिन पशु हो चाहे दूध देने वाला पशु हो। और कम से कम इस फॉर्मूले को एक पशु को 10 से 15 दिन देना है। और जो ये चीज़ हम बना रहे हैं फार्मूला, वो एक दिन की खुराक है, एक टाइम की खुराक है, रोज़ बना के रोज़ खिलाना है। ज़बरदस्त फार्मूला है, सीड खोल देगा, कमाल का रिजल्ट है। और लाइक और शेयर ज़रूर करें।